नमस्कार, लव पैशन फॉर फ़ूड में आपका स्वागत है। आज आपके साथ एक और रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आई होप आपको पसंद आएगी। और रेसिपी है मटर पनीर। बिल्कुल इजी वे में बनाएँगे, बहुत ही टेस्टी बनेगा। आइए शुरू करते हैं मटर पनीर बनाना। ये ढाई सौ ग्राम पनीर है और ये ढाई सौ ग्राम ही मटर है। पहले हम घी डालते हैं और थोड़ा सा इसमें ऑयल डालेंगे। पनीर को शैलो फ्राई कर लेंगे। हल्का गोल्डन ब्राउन करेंगे, ज़्यादा नहीं। ये हो गया गोल्डन ब्राउन। हम इसको, ये मैंने थोड़ा पानी रखा हुआ है, पानी में डाल देंगे, जिससे कि ये पानी एब्जॉर्ब कर लेगा अपने और सॉफ्ट रहेगा पनीर बहुत ज़्यादा, ड्राई नहीं होगा। एक लार्ज साइज़ का प्याज है जिसको चॉप किया हुआ है, वो डालेंगे। इसके साथ ही दो तेज पत्ते, आधी चम्मच ज़ीरा, दस बारह काली मिर्च है, एक स्टिक दालचीनी और एक बड़ी इलायची और दो लौंग, ये भी डाल देंगे। तो गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। ये हल्का ब्राउन हो गया है प्याज। ये दो फ्रेश टमाटो हैं मीडियम साइज़ के, जिनको मैंने मिक्सी में चला लिया, ये डालेंगे। ये मैंने मिक्सी में इसलिए चलाया कि जल्दी पक जाएगा। कटे हुए टमाटर डालते हैं तो गलने में थोड़ा टाइम लेते हैं, तो ये जल्दी हो जाता है थोड़ा।
इसके साथ ही इसमें नमक डालेंगे। टेस्ट के हिसाब से मैंने थ्री फोर्थ स्पून डाला है और मिर्च हाफ़ स्पून। इसको हम भूनेंगे, क्योंकि मिर्च डालने से, नमक डालने से टमाटर अच्छे से और गल जाएगा और मिर्च से कलर अच्छा आ जाएगा। तो टमाटर अच्छे से भुन चुका है, सारा घी छोड़ रहा है किनारे से। तो इसमें हम मसाले डालेंगे। ये हाफ़ स्पून हल्दी, ये दो स्पून पिसा हुआ धनिया है और ये गार्लिक जिंजर पेस्ट। मैं इस वक्त इसलिए जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल रही हूँ क्योंकि इसमें भुनने के साथ ही फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। पहले अगर हम डालते हैं थोड़ा फ्लेवर कम होता है गार्लिक का। अब इसको हम बहुत मसाले को अच्छे से भूनेंगे, जिससे जिंजर गार्लिक भी अच्छे से भुन जाएगा और सारे हल्दी मिर्च वगैरह अच्छे से भुन जाएँगे। इसके साथ ही थोड़ा सा इसमें हम पानी डालेंगे, आधा कप के करीब, और इसको ढककर भुनने के लिए रख देंगे, जिससे मसाला अच्छे से गल जाएगा। मसाला अच्छे से भुन चुका है। इसमें हम ये मटर डाल देंगे। ये मैंने फ्रोज़न मटर ली है। अगर आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो आप कुकर में ही बना सकते हैं, जल्दी गल जाएगी मटर, क्योंकि ये ऑलरेडी गली हुई होती है। इसको हम दो मिनट के लिए भूनेंगे। मटर अच्छे से भुन चुकी है। इसमें जो हमने पनीर को पानी में सोख करके रखा था, वो पनीर डाल देंगे। इसको हम पाँच मिनट के लिए ढक के पकाएँगे, जिससे पनीर सारा मसाला अपने में एब्जॉर्ब कर ले और मटर पनीर तैयार हो जाएगा।
पनीर अच्छे से भुन गया है मटर के साथ। ज़रा सा पानी डालेंगे। साथ में ये मैंने हरी मिर्च स्लिट करके रखी हुई है, वो भी डाल देंगे इसी में। और थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। मटर पनीर बनके तैयार है सर्व करने के लिए। अब हम इसे सर्व करते हैं। धनिया। मटर पनीर बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी बना है, यमी है और जल्दी बन जाता है। आप भी बनाइए, सबको खिलाइए, खुद भी खाइए। सबके अपने अपने तरीके होते हैं, मैंने अपने तरीके से बनाया है और I hope आपको पसंद ज़रूर आएगा। अगर आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.